Hello friends, welcome to Study GRAM, your academic therapy. And if you like this video, do not forget to like and subscribe to our channel by pressing the bell icon.
Friends, आज के वीडियो लेक्चर में हम समझेंगे BubonicPlague के बारे में। BubonicPlague अभी हाल में ही दोबारा से कुछ सस्पेक्ट्स China में नज़र आए हैं इस BubonicPlague के। BubonicPlague को हम Black Death भी कहते हैं और ये एक पहले, बहुत पहले एक pandemic टाइप से अकर किया था, जो कि अब वापस से रीअकर करता हुआ नज़र आ रहा है हमें China में। Why is it in news? Authorities ने चाइनीज़ रीजन में, ये देखिए आपको जो येलो कलर का रीजन दिख रहा है इसको हम कहते हैं इनर मंगोलिया, और जो ऑरेंज रीजन है वो एक और कंट्री है मंगोलिया। तो जो चाइनीज़ रीजन का इनर मंगोलिया रीजन है, यहाँ पे कुछ नए सस्पेक्ट्स दिखे हैं BubonicPlague के, जिसको हम Black Death भी कहते हैं। Black Death BubonicPlague को कहते हैं। ये डेडलीस्ट, हमारी हिस्ट्री में एक डेडलीस्ट एपिडेमिक के नाम से भी मशहूर है। तो इसका वापस से जो सस्पेक्ट्स मिल रहे हैं, तो इसलिए ये चारों ओर हर न्यूज़ चैनल पे छाया हुआ है। देखिए सात घंटे पहले की न्यूज़ है बी बी सी डॉट कॉम पे, ऐसे ही सी एन एन और जागरण में भी ये हेडलाइंस बना हुआ है। इस स्लाइड से हम इसका गहरा प्रभाव, अ, समझ सकते हैं। ये जो आपको पर्पल कलर का फ्लावर दिख रहा है, ये हमें दिखाता है कि कितनी डेथ्स हुई हैं इस BubonicPlague की वजह से। फोर्टीन सेंचुरी में इसने मोर देन 200 मिलियन लोगों की जान गई है इस BubonicPlague की वजह से। वहीं देखिए जो येलो फ्लावर है वो सिग्निफाई करता है स्मॉल पॉक्स। स्मॉल पॉक्स से अराउंड 56 मिलियन लोग की डेथ हुई है। ठीक है, तो इसी चीज़ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसको हम हिस्ट्री में एक डेडलीस्ट pandemic के नाम से क्यों जानते हैं, क्योंकि इसकी वजह से बहुत डेथ हुई हैं। तो क्या China अब फुल स्विंग में है? कोरोना वायरस महामारी तबाही जो उसने देश में मचाई है, उसके बाद क्या ये दोबारा से दुनिया को एक Black Death नाम का गिफ्ट देने को तैयार हो रहा है? ये हमारा बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है। What is plague? चलिए समझते हैं plague के बारे में। Plague एक इन्फेक्शियस डिजीज़ है जो कि बैक्टीरिया के ग्रोथ से स्प्रेड होती है। इस बैक्टीरिया को हम कहते हैं यर्सीनिया पेस्टिस बैक्टीरिया। ये एक जोनोटिक बैक्टीरिया है। हमने जोनोटिक के बारे में पहले भी समझा है। जोनोटिक क्या होता है? जो कि यूजुअली एनिमल्स में मिलते हैं, usually found in small mammals and their fleas. It can be transmitted to humans through infected animals and fleas. तो ये जो plague है ये एनिमल्स से इन, ह्यूमंस में ट्रांसमिट होता है। और अगर हम मिडिल एजेस की बात करें, मिडिल एजेस कवर करती हैं फिफ्थ सेंचुरी से मेनली फिफ्टीन सेंचुरी तक का time period. Plague was known as Black Death. क्यों? क्योंकि it was responsible for death of millions of people in Europe. ठीक।
अब जिस plague की हम समझ रहे थे, जिसकी बात कर रहे थे, उसके तीन टाइप्स होते हैं। पहला टाइप को हम बोलते हैं BubonicPlague, सेकेंड टाइप होता है न्यूमोनिक plague और थर्ड टाइप होता है सेप्टिसेमिक plague. ठीक, और अब आपके ज्ञान के लिए, हम आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दें, ये जो आपको क्रीचर दिख रहा है बगल में, ये आपको क्या लग रहा है, क्या है ये? ये आपको उसकी चोंच दिख रही है, तो क्या ये आपको लग रहा है एक कौवा या वल्चर जैसा कोई स्पीशीज़? नहीं, आप बिल्कुल गलत हैं, ये एक डॉक्टर की पिक्चर है। आज के टाइम में कोरोना से बचने के लिए जैसे हमारे डॉक्टर्स पीपीई किट्स पहनते हैं, वैसे ही उस टाइम में डॉक्टर्स, देखिए ये पूरा ओवरसाइज्ड कोट्स और इस चोंच को आज मास्क की जगह उस समय चोंच ऐसा पहना जाता जो कि हर्ब्स एंड सारे टाइप की स्मेल से भरा रहता था, because, uh, plague के पेशेंट से बहुत बुरी स्मेल आती थी, तो उससे बचने के लिए डॉक्टर्स ये, uh, चोंच जैसा डिवाइस लगाते थे ताकि उनको ये बुरी स्मेल ना आए। BubonicPlague क्या होता है? ये सबसे कॉमन फॉर्म है plague का, इसको हम कहते हैं BubonicPlague. इससे क्या होता है, इसमें पेनफुल स्वोलन लिम्फ नोड्स, जहाँ जहाँ लिम्फ होती है हमारी बॉडी में, वो स्वेलिंग हो जाती है उनमें, तो ये BubonicPlague को क्लासिफाई करता है। It is caused by the bite of an infected flea. जो एनिमल जिसको खाया गया है वो उसके बाइट से ये फैलता है। Human to human transmission of plague is rare. Human to human transmission bubonic plague में नहीं होता है। BubonicPlague can advance and spread to the lungs, और जब ये लंग्स में पहुंच जाता है इसको हम कहते हैं न्यूमोनिक plague हो गया है। ठीक है, और इसके सिम्टम्स इंक्लूड करते हैं फीवर, चिल्स, वीकनेस एंड सिर दर्द। न्यूमोनिक plague, न्यूमोनिक plague क्या होता है, जैसे हमने पिछली स्लाइड में पढ़ा था, अगर ये plague हमारी लंग्स को इन्फेक्ट करता है तो वो न्यूमोनिक plague का रूप ले लेता है। Pneumonic plague is the most virulent form of plague, मतलब बहुत ही सीवियर फॉर्म ऑफ plague है ये, and it can be fatal within 24 to 72 hours. होने के 24 से 72 आवर्स बहुत ही क्रिटिकल होते हैं। जब बैक्टीरिया हमारे लंग्स को इन्फेक्ट करती है तब ये होता है। और it is the only type of plague that can be transmitted from human to human touch, human to human से स्प्रेड होता है। It can trigger severe epidemic through person to person contact via droplets in the air. जैसे कोरोना वायरस स्प्रेड हो रहा है ड्रॉपलेट्स के थ्रू, वैसे ये ही, ये भी ट्रांसमिट होता है। इसमें सिम्टम्स क्या हैं? चेस्ट पेन होता है, फीवर होता है, कॉफ होता है। ये हाईली कंटेजियस है और ये ट्रांसमिट होता है एक इंसान से दूसरे इंसान पे जस्ट बाय मियर कॉफिंग। अब चलिए बात करते हैं हम सेप्टिसेमिक plague की। सेप्टिसेमिक plague क्या होता है? जब बैक्टीरिया एंटर कर जाता है हमारे ब्लड स्ट्रीम में और मल्टीप्लाई करने लगता है, उसको हम कहते हैं septicemic plague. If left untreated, pneumonic and bubonic plague can lead to septicemic plague. ठीक है, अगर हमारा ट्रीटमेंट नहीं हो रहा है तो न्यूमोनिक plague या BubonicPlague लीड कर सकता है सेप्टिसेमिक plague में। A person infected by septicemic plague may also notice that their skin turns black. हम जो पर्सन इन्फेक्टेड होता है सेप्टिसेमिक plague से, उसकी स्किन का कलर डार्क होने लगता है। क्यों? क्योंकि वो ब्लड वेसल्स में इफेक्ट करने लगता है बैक्टीरिया, इसलिए। चलिए इस डायग्राम को समझते हैं। plague एक यूजुअली एक बैक्टीरिया से स्प्रेड होता है जो कि मिलते हैं हमें स्मॉल मैमल्स या फ्लीज में। ठीक है, ये जब ह्यूमन बॉडी को इफेक्ट करते हैं तो सबसे कॉमन टाइप का plague जो कि आ, मिल सकता है उसको हम कहते हैं BubonicPlague. ये हमारे लिम्फ नोड्स को अफेक्ट करता है, उसमें स्वेलिंग कॉज करता है। ये सीवियर भी हो सकता है, बट इस BubonicPlague में कोई ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन नहीं होता, ये याद रखिएगा। जब ये human to human transmission start हो जाता है उसको हम कहते हैं pneumonic plague. The deadliest and the most rapid form of plague occurs when it reaches the lungs. ठीक है, लंग्स में इफेक्ट करता है और फिर वो उसका human to human transmission start हो जाता है। It can be transmitted person to person via droplets in the air. Early diagnosis and treatment are essential. The fatality rate is around 30 to 100% if left untreated. अगर हम इसका ट्रीटमेंट नहीं होता तो उसमें 100% तक फेटलिटी पॉसिबल है। People infected with plague usually have flu-like symptoms within 1 to 7 days of contact. अब सबसे बड़ा question, can dead bodies spread plague? Yes, the body of someone who has died after being infected with plague can infect the people who are in close contact, such as those who are preparing the body for the burial. तो डेड बॉडीज इफेक्ट करती हैं अपने चारों ओर और स्प्रेड करती हैं plague. The source of infection is the bacteria that are still present in the body fluids. अब पढ़ते हैं plague के ट्रीटमेंट के बारे में। plague का ट्रीटमेंट एंटीबायोटिक से किया जाता है और रिकवरी कॉमन है अगर उनका ट्रीटमेंट जल्दी स्टार्ट हो जाए। ऐसे एरियाज़ में जहाँ की plague का आउटब्रेक हुआ है, वहाँ पे जिन लोगों को सिम्टम्स दिखाई पड़ रहे हैं, नज़र आ रहे हैं, उनको हेल्थ सेंटर में रीच आउट करना चाहिए और वहाँ से ट्रीटमेंट लेना चाहिए। और सबसे बड़ी बात, उनको आइसोलेट कर देना चाहिए ताकि उनके कॉन्टैक्ट से औरों को सिम्टम्स, ये प्रॉब्लम ना स्प्रेड हो। ठीक है, एक और बात, इसकी वैक्सीनेशन अभी तक नहीं आई है plague की। फ्रेंड्स, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा इसको कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। We hope ये आपको हेल्पफुल रहा होगा। हम फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम जैसे सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे अवेलेबल हैं, तो आके हमें लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और हमारे StudyGram फैमिली का पार्ट बनिए। Thank you, bye bye.